हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में, जिसमें आज बात करने वाला हूं karur vysya bank के बारे में। तो यहां पे देख सकते हैं कि पहले जो इसका जो प्राइस पैटर्न है, यहां पे अगर पिछले वन वीक कहीं बात करें तो वन थर्टी पे ये क्लोजिंग था, जो लो है वो वन थर्टी का था और यहाँ पे हाई one thirty nine decimal four का है, जो कि एटीन सितंबर को था। उसके बाद से मार्केट में तेज़ी से गिरावट है, बट इस शेयर को देखिए ये काफ़ी स्ट्रेंथ दिखा रहा है। तो इसमें मैं पूरा एक एक चीज़ पे यहाँ पे चर्चा करने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। इसमें काफ़ी इन्फॉर्मेशन और आपको किस तरह का, ये सिर्फ एक एनालिसिस है, यहाँ पे कोई भी बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाया गया वीडियो है, जहाँ पे आप एक शेयर के बारे में किस तरह से एनालिसिस करना है वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको इसके जो अपडेट्स हैं वहाँ पे ले चलता हूँ। तो यहाँ पर अगर बात करेंगे तो देख सकते हैं कि अभी कुछ दिन पहले ही ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को यहाँ पे अपडेट आता है कि जो अप्रूवल मिला आर बी आई के तरफ से H D F C asset management company का, कि वो अपना स्टेक यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तक ले जा सकता है, जो कि अभी फाइव परसेंट के आसपास से भी नीचे गया। तो यहाँ से भी जाता है तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी तेज़ी बन सकती है। उसके अलावा जो दूसरा अपडेट है वहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे आया कि दो न्यू ब्रांचेज यहाँ पे ओपन कर रहे हैं karur vysya bank. तो इसके कारण से जो लगातार एक्सपेंशन है वहाँ पे भी यहाँ पे आता हुआ नज़र आ रहा है। इसके बाद अगर आप देखें तो इसमें सबसे अच्छी चीज़ क्या है, तो यहाँ पे देखेंगे तो जो डिलीवरी बेस है, मैं डिलीवरी की बात हमेशा करता हूँ कि अगर किसी stocks में डिलीवरी कैसा है उस पर आपका ध्यान होना चाहिए। देख सकते हैं लगातार एक्युमुलेशन यहाँ पे अच्छा खासा हुआ है और यहाँ पे देख सकते हैं वॉल्यूम भी अब आया, वॉल्यूम के साथ में एक ब्रेकआउट नज़र आया है और वो सिर्फ हर टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखें तो वहाँ पे वो ब्रेकआउट कंफर्मेशन नज़र आ रहा है। आप वीकली टाइम फ्रेम पे भी ये जो क्लोजिंग है इस वॉल्यूम के साथ में आप देख सकते हैं कितना अच्छा वॉल्यूम है, साथ में डिलीवरी भी फिफ्टी परसेंट प्लस की है और ये वीकली हाई लेवल पे क्लोजिंग भी मिला है। तो यहाँ पर अगर इस लेवल के ऊपर ये निकलता है तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है शॉर्ट टर्म में ही, क्योंकि ये सारे चार्ट पैटर्न बोल रहे हैं। और अगर आप देखें सबसे अच्छी चीज़ क्या है, तो अगर इसके फंडामेंटल देखें तो वो भी काफ़ी बढ़िया है। आप देख सकते हैं कि ये टेन थाउजेंड से करोड़ के आसपास की smallcapcap company है, जिसमें देखिए तो अस्सी करोड़ के आसपास ही sharemarket में है और इंडस्ट्री पी ई जो कि ट्वेंटी के आसपास है और इसका पी ई देखें तो सिर्फ और सिर्फ एट रुपीज़ के आसपास है। तो यहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा ऊपर आने के स्कोप है karur vysya bank में। और यहाँ से जो सबसे अच्छी चीज़ है अगर फाइनेंशियल्स देखें तो काफ़ी स्ट्रांग है। बैलेंस शीट पे आप देखें तो टेन ईयर के सबसे हाईएस्ट लेवल पे है जो इसके एसेट्स है, टोटल एसेट, ये सब आपको टेन ईयर के सबसे हाईएस्ट लेवल पे नजर आएंगे। और आप देखेंगे प्रॉफिट, वो प्रॉफिट लगातार बढ़ते हुए नजर आया है। इस बार अगर आप देखें तो ये साल जो पिछले दस साल है सबसे बढ़िया रहा है। यहाँ पे कंपनी को twelve thirty five decimal nine seven का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, जो करोड़ है उसमें बात करूँ। और ई पी एस भी अब तक के सबसे हाईएस्ट लेवल पे है फिफ्टीन डेसिमल फोर टू। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये स्टैंडर्ड बेसिस पे मैं दिखा रहा हूँ। अगर इसको आप देखेंगे कैश फ्लो में भी, तो कैश फ्लो में भी काफ़ी शानदार कैश पे बैठा हुआ कंपनी और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाया। आप इनफैक्ट आप देखेंगे प्राइवेट सेक्टर के जितने bank है वहाँ पे one of the best performing bank रहा है ये। शेयर होल्डिंग की बात करें, शेयर होल्डिंग में आप अगर ये देखें तो प्रमोटर का सिर्फ और सिर्फ टू डेसिमल टू फोर है। लेकिन सबसे यहाँ पे पॉजिटिव बात क्या है कि अगर आप देखेंगे institutional investment, F I I और F I F P I का यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्ट रहा है। डी I I का भी देखें तो काफ़ी इंटरेस्ट रहा है। हालांकि यहाँ पे जो प्रमोटर प्लेजिंग है holding two decimal two four में भी सेवन डेसिमल फाइव थ्री, ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं है। और यहाँ पे कंपनी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही है, तो यहाँ पे कोई चिंता की बात नहीं है। वहाँ पे देखिए एफ I I का जो सेवनटीन डेसिमल नाइन जीरो का होल्डिंग इस शेयर्स में है और डी I का thirty two decimal zero seven, जिसमें से कि आप और देखेंगे कि बढ़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि H D F C A M C यहाँ पे स्टेक और जो फोर फाइव परसेंट के आसपास था उसको यहाँ पे बढ़ाकर और भी ऊपर ले जाना चाहता है नाइन डेसिमल फाइव का, जिसका आर बी आई से अप्रूवल भी मिल चुका है। तो इन फ्यूचर वो वहाँ पे और बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पे ये जो स्टेक है और बढ़ते हुए नजर आएंगे। और F I I D I को भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टेन ईयर के ना सबसे हाईएस्ट banking सेक्टर के लिए टेन ईयर्स में सबसे बढ़िया ये साल गुजरता हुआ नजर आ रहा है। उनके बैलेंस शीट्स, उनके इनकम और अभी भी ग्रोथ के काफ़ी बढ़िया मौके दिख रहे हैं। तो इसके लिए banking ऊपर है। ऊपर से ये देखेंगे यहाँ पे कुछ बैंक्स हैं, स्पेशली जो smallcap बैंक्स हैं वहाँ पे वैल्यूएशन कंफर्ट है। और यहाँ पे पी भी आप देख सकते हो, सिर्फ पी जो है एट के आसपास है और जो इंडस्ट्री पी है वो ट्वेंटी के आसपास है। तो यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस भी ज़्यादा हैं। यहाँ पे अगर शेयर होल्डिंग की बात करें तो शेयर होल्डर्स में आप देख सकते हैं ये प्रमोटर ग्रुप के हैं। अगर मैं पब्लिक शेयर होल्डर में जाऊँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो H D F C mutual fund है वहाँ पे आपको दिखेगा four decimal four eight percent है और ये अगर नाइन डेसिमल फाइव परसेंट ले जाएगा तो आप देख सकते हैं कि three crore fifty nine lakh का शेयर्स के आसपास है। तो यहाँ पे three to four crore shares और वो वहाँ पे अपने पास ले जा सकते हैं इनफैक्ट। तो यहाँ पे अगर आप देखें मीडियम टू लॉन्ग टर्म में भी काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट देकर जाएगा। और जिस तरीके से अगर चार्ट की बात करें तो वहाँ पे भी अगर आप, मैं यहाँ पे ले चलता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे अगर आपको टू ईयरली में दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से काफ़ी बढ़िया ऐसे किया, थोड़ा करेक्शन दिखाया, फिर से ऊपर की तरफ गया, फिर से थोड़ा करेक्शन दिखाया, और ये अभी जैसे लेवल ब्रेक होने वाला है ये उसके ऊपर निकलता है तो फिर यहाँ पे अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है। और इसी को अगर मैं टेन ईयर के चार्ट पे लेता हूँ कि पिछले दस साल से देखते हैं क्या होता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि उसके बाद से यहाँ पे इनकी एन पी ए का प्रॉब्लम आया था, फिर कोरोना था तो वहाँ पे एक बिग डिक्लाइन था, उसके बाद से थोड़ा कंसोलिडेट किया, फिर वापस ही यहाँ पे बहुत तेज़ी से हुई है। और यहाँ पे अगर ये लेवल ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो ऑल टाइम हाई से। और यहाँ पर आप देखिए वीकली बेसिस पे भी ये कंफर्म कर चुका है कि वो जो वन थर्टी फाइव है ये इसका अब तक का सबसे हाईएस्ट लेवल क्लोजिंग है वीकली बेसिस पे। तो यहाँ पे वीकली चार्ट पे भी काफ़ी स्ट्रांगली ये प्रोसीड कर रहा है, यहाँ से इसमें अच्छी खासी आपको टारगेट देखने को मिल सकती है। लॉन्ग टर्म अगर इन्वेस्टर है तो आपको टू हंड्रेड प्लस भी दिखा सकता है। ये सब टेक्निकल बेसिस पे ये सब आ रहे हैं। अगर इसको आप देखेंगे कि यहाँ पे जो राउंडिंग बॉटम बन रहा है यहाँ पे इस तरीके का जब भी होता है किसी भी शेयर्स में, तो अगर यहाँ का ब्रेकआउट आता है तो आपको यहाँ से फिफ्टी परसेंट के आसपास का टारगेट नज़र आता है। तो फिफ्टी रुपीज़ कम से कम यहाँ से फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ का अपसाइड और देखने को मिल सकता है, वो भी शॉर्टर टाइम फ्रेम में। और यहाँ पे आप देखेंगे तो कंसोलिडेशन भी काफ़ी दिनों तक रहा है। अगर मैं यहाँ पे थ्री मंथ का देखूँ तो आपको लगेगा कि देख सकते हैं थ्री मंथ में ये इसी लेवल से वन थर्टी के आसपास से ये इसी लेवल पे थ्री मंथ से इसी के आसपास रहा है। और ये ए एस एम लिस्ट में भी है, तो वहाँ से भी अब निकलने का टाइम ऑलमोस्ट आ चुका है। मैक्सिमम नेक्स्ट वीक या वो उसके आसपास ये ए एस एम लिस्ट से भी बाहर आने वाला है। तो उसके बाद से यहाँ पे और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि ज़्यादा इन्वेस्टर यहाँ पे फिर पार्टिसिपेट करेंगे, मार्जिन ज़्यादा रहेगा, ज़्यादा पार्टिसिपेशन होगा, वॉल्यूम ज़्यादा रहेगा, तो यहाँ पे और भी तेज़ी बनने के आसार हैं। तो शॉर्ट टू मीडियम टर्म यहाँ पे आप बाई करके चल सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी बढ़िया ये stocks परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा, शॉर्ट टर्म के लिए भी, मीडियम टर्म के लिए भी। और आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो वहाँ पे भी आपको कभी बढ़िया रिटर्न दे सकता है, क्योंकि ये इसके फंडामेंटल्स, टेक्निकल सभी यहाँ पे काफ़ी बुलिश नज़र आ रहा है। तो दोस्तों ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए, एनालिसिस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाए। अगर आप एजुकेशनल पर्पज़ से या फिर आप और भी एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो आप मेरे फ्री टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे मैं शॉर्ट टर्म पोजिशनल कॉल भी शेयर करता हूं, मार्केट मूवमेंट भी प्रेडिक्ट करता हूं। दोस्तों उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए न्यूज नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।